वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं जी vegetablemomos. हम, मैंने एक बार पहले भी रेसिपी शेयर की थी मोमोज़ की, वो चिकन के साथ बनाए गए थे। आज हम जो बना रहे हैं उसमें चिकन नहीं ऐड करेंगे, सिर्फ वेजिटेबल्स के साथ बना रहे हैं। और वेजिटेबल्स जी हमने ली हैं, कॉर्न्स हैं, कैप्सिकम, कैरेट, कैबेज है, ग्रीन अनियंस हैं, स्प्रिंग अनियंस। और आप अगर चाहें तो अपनी मर्ज़ी से कोई और वेजेस भी ऐड कर सकते हैं, या इनमें से अगर कोई नहीं पसंद तो स्किप भी कर सकते हैं। एक बड़ा कप मैंने भर के मैदा ले लिया है यहाँ पे। आप अपने यूजेज के अकॉर्डिंगली इसको भी कम या ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा। कॉर्न्स लिए हैं हमने, बॉइल्ड कॉर्न्स हैं ये, बॉइल्ड किए हुए हैं इनको, मकई है ये। ये मैंने ली है एक छोटी प्याली। इसके साथ ही एक छोटा फूल लिया है मैंने कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च का, उसको भी बारीक सा चॉप कर लिया है। दो से तीन कैरेट्स ली हैं, गाजरें यानी कि, और उनको ग्रेट कर लिया है। और इसके साथ ही जी हमने लिया है ये है गार्लिक, दो से तीन जवे मैंने लिए हैं लहसुन के और उनको बारीक चॉप कर लिया। स्प्रिंग अनियन है, हरी प्याज यानी कि इसका वाइट और ग्रीन दोनों पार्ट को बारीक चॉप किया है। ये है जी कैबेज यानी कि बंद गोभी, इनको भी बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही हमें जी चाहिए होगा ऑयल, ये दो टेबल स्पून ऑयल है जो कि डो बनाने में यूज़ होगा। एक टीस्पून मैंने ली है ब्लैक पेपर, एक टीस्पून मैंने लिया है सॉल्ट। आप चाहें तो वाइट पेपर या रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं इसकी जगह पे। मैंने लिया है यहाँ पे red chilli flakes. Chilli flakes मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून। आप अगर चाहें तो ग्रीन चिलीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, उनको बारीक चॉप कर लें या क्रश कर लें, जो भी आप अपने यूजेज के अकॉर्डिंगली इस्तेमाल करना चाहें कर लीजिएगा। तो ये जी टोटल इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमें चाहिए होंगे। अब हम चलते हैं डो बनाने की तरफ। डो बनाएंगे हम इस बाउल में। मैदे के अंदर हमने ऐड कर देना है सबसे पहले ऑयल, क्योंकि आपको पता है डो बनाने के लिए ऑयल जो है वो बहुत ज़रूरी हमें चाहिए होता है। इसके साथ ही हमने ऐड कर देना है जी सॉल्ट, और इसको हम अच्छे तरीके से मिक्सअप करेंगे और फिर हम इसको गूंद लेंगे। पानी हमने लेना है नीम गर्म, लूक वार्म वाटर आप ले लीजिए, और अगर आप चाहें तो नॉर्मल जो टैप वाटर होता है उससे भी इसको गूंद सकते हैं। और बहुत ज़्यादा नरम हमने नहीं गूंदना है, जिस तरह से रोटी के लिए आटा गूंदते हैं उसी तरीके से। अब इसको ब्रशिंग कर लें या फिर इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल जो है वो स्प्रिंकल कर लें और इसको हम रख देंगे, डो को रेस्ट देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ताकि डो जो है वो अच्छे से काम कर सके। तब तक जी हम अपनी वेजेस को कुक कर लेते हैं। एक अदद हमने लिया है फ्राइंग पैन और उसमें ऐड किया है दो से तीन टेबल स्पून हमने ऑयल।
ऑयल ऐड करके उसको गर्म कर होने देना है और अब इसमें ऐड कर देंगे अपने चॉप्ड गार्लिक, यानी कि जो हमने लहसुन को चॉप करके रखा हुआ था। साथ ही हमने जी स्प्रिंग अनियंस भी ऐड कर दिए हैं। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं कैरेट्स जो ग्रेट की हुई थी। तमाम वेजेस को हमने सौटे करना है, बहुत इनको ओवर कुक हमने नहीं करना है, बिल्कुल सॉफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सौटे करते जाएंगे ताकि सब्जियों का क्रंच जो है वो बाकी रहे। शिमला मिर्च ऐड कर दी है इसमें और साथ ही हमने इसमें कैबेज भी ऐड कर देनी है और इनको हमने अच्छे तरीके से मिक्सअप कर लेना है। फ्लेम हमने जी लो पे रखी हुई है, लो टू मीडियम आप कर सकते हैं इसको, बहुत हाई फ्लेम पे भी कुक नहीं करना इसको ताकि सब्जियां जो हैं वो जल ना जाएं। इनको अब हमने दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। ये आप देख सकते हैं वेजेस जो हैं वो हमारी अच्छे से सौटे हो चुकी हुई हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने कॉर्न्स। कॉर्न्स ऐड करने के लिए बाद हमने इसकी जो फ्लेम है उसको बिल्कुल लो पे कर देना है, दम वाली आंच जिसे कहते हैं वो हमने कर देनी है ताकि कॉर्न्स भी जो है वो अच्छे से इसमें सॉफ्ट हो सकें। अब हम ऐड कर रहे हैं जी रेड चिली फ्लेक्स और साथ ही ऐड करेंगे इसमें ब्लैक पेपर पाउडर। अच्छे तरीके से इसको मिक्सअप करेंगे और तीन से चार मिनट हमने इसको लो फ्लेम पे कुक करना है। इसमें हमने जी सॉल्ट जो है वो ऐड नहीं किया था, सॉल्ट हमने पहले डो में ऐड किया था, अब हम वेजेस में सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। तो ये जी अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसको हमने कुक करना है मज़ीद ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ पाँच मिनट लो फ्लेम पे, ताकि तमाम जो है वो अच्छे तरीके से कुक हो जाएं वेजेस हमारी। और फिर हमने इसकी फ्लेम जो है वो ऑफ़ करके इसको ठंडा होने देना है। अभी आप देख रहे हैं हमने इसको लो फ्लेम पे रखा हुआ है, ये अच्छे तरीके से कुक हो जाते हैं। जैसे ही पाँच मिनट सिर्फ हमें रिक्वायर्ड होंगे इसके लिए, तो फिर हम इसकी फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर देंगे। आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके और आप हमारी वीडियोस जो हैं वो वॉच करते रहें टाइमली। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके, आपकी तरफ से हमें सपोर्ट मिल सके कि हमारा चैनल जो है वो अच्छा काम कर रहा है। अब जी आपने देखा है कि हमने जो डो थी उसको रेस्ट दिया हुआ था, अब उसके हमने जो है वो बॉल्स बना लिए हैं, पेड़े, यानी कि आप अपनी मर्ज़ी से छोटे या बड़े बना लीजिएगा। मैंने इस साइज़ के बनाए हैं जो आप देख पा रहे हैं। अब इनकी जो है वो हम रोटियां बना लेंगे, छोटी-छोटी रोटियां जिस तरह हम बनाते हैं, रोटियां बेलनी है हमने और फिर उनके अंदर हम करेंगे स्टफिंग। ये जो वेजेस हमने रेडी की हैं ये अच्छे से ठंडी हो चुकी हुई हैं। अब हम इनको इन छोटी-छोटी रोटियों के अंदर जो है वो स्टफिंग करेंगे और फिर इनको बंद करेंगे पोटली की शेप में।
छोटे पेड़े पेड़े बनाने का मकसद ये होता है कि जो रोटी है वो ज़्यादा मोटी ना हो, क्योंकि आपको पता है इसको कुक हमने जो है वो स्टीम पे रख के करना होता है। तो अगर मोटी रोटी होगी तो उसको जो है वो कुक होने में भी टाइम लगेगा और फिर वो कच्चा कच्चा सा टेस्ट इसमें आएगा। तो लिहाजा इसीलिए हम बिल्कुल छोटे छोटे से पेड़े बनाते हैं ताकि बिल्कुल बारीक सी रोटी रेडी हो और फिर उसके अंदर स्टफिंग करके उनको स्टीम पे कुक किया जा सके। ये जी हम इसमें अपने वेजेस जो हैं वो ऐड कर रहे हैं। ये भी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा, स्टफिंग जो आपने करनी है। कुछ लोग जो है वो ज़्यादा भरा हुआ पसंद करते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा ओवर फिल नहीं करते इसको, तो लिहाजा ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कर लीजिएगा। अब जी हमने इसको रैप करना है। जो हमने रोटी बेल के रखी हुई थी उसको चारों तरफ पानी लगाएंगे और फिर उसको हमने इस तरीके से बंद कर लेना है। मेरी जो पहली वीडियो है momos की, वो भी मैं आपको जो है वो आई बटन में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक ऐड कर दूंगी, अगर आप वो देखना चाहें तो वो भी देख लीजिएगा। अब जी हमने एक फ्राइंग पैन में दो कप पानी लिया है और उसको अच्छे तरीके से बॉयल कर लिया है, यानी कि पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है और उसके ऊपर हमने ये छलनी रख के इसको ब्रशिंग कर दी है ऑयल की और इस पे हम अपने तमाम जो है ये momos स्प्रेड कर देंगे और फिर इसको हमने कुक करना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। मैक्सिमम बीस मिनट ही होते हैं। अगर आपने लो फ्लेम पे रखना है तो आप ज़्यादा भी कर लीजिएगा, आधा घंटा रख सकते हैं। इसको कवर करके हमने कुक करना है और ये आप देख सकते हैं जी पंद्रह से बीस मिनट के बाद ये इनकी जो है वो लुक है। माशाल्लाह से बहुत मज़ेदार बन के ये रेडी हुए हैं, बहुत डिलीशियस टेस्ट है इनका, बहुत वेल कुक्ड हैं ये। आप बनाएंगे इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी ये रेसिपी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।